What's up people and welcome back to my channel. आज की video में हम इटालियन ऑथर Giovanni Boccaccio का एक बहुत ही फेमस वर्क decameron को डिस्कस करेंगे। अगर हम बात करें boccaccio की तो ये ग्रेट इटालियन स्कॉलर रहे हैं। अगर आपने कभी इटालियन लिटरेचर पढ़ा है तो ऐसा नहीं हो सकता कि आपने boccaccio के बारे में ना पढ़ा हो। ये फोर्टीन सेंचुरी के बहुत ही फेमस राइटर एंड पोएट रहे हैं और रेनेसांस पीरियड की एक इंपॉर्टेंट फिगर है और decameron इनका एक इंपॉर्टेंट वर्क है। आपने जियोफ्री चौसर की कैंटरबरी टेल्स के बारे में कभी सुना होगा या पढ़ा होगा, वो भी boccaccio के decameron से ही इंस्पायर्ड है। जो decameron है वो कलेक्शन ऑफ स्टोरीज है जिसमें कि टोटल हंड्रेड स्टोरीज हैं जिन्हें थर्टीन फोर्टी नाइन एंड थर्टीन फिफ्टी थ्री के बीच में लिखा गया था और इसे इटालियन लिटरेचर का मास्टरपीस माना जाता है। तो आइए इसके बारे में पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो इसकी सेटिंग रखी गई है फ्लोरेंस की, जो कि इटली में है। तब फ्लोरेंस में प्लेग फैली हुई थी जिसे कि ब्लैक डेथ कहा जाता है। तो सबसे पहले बताया गया है कि जो एपिडेमिक प्लेग थी उसका लोगों पे क्या इफेक्ट था, कैसे लोग इससे मर रहे थे, उनका जीना कितना मुश्किल हो गया था। हर जगह डर का माहौल था, लोग एक दूसरे से मिल नहीं पा रहे थे, सभी कनेक्शंस टूट गए थे। हम इसे रिलेट कर सकते हैं अपने से क्योंकि हमने भी एक महामारी देखी है, कोरोना वायरस। बट जो प्लेग थी वो बहुत ड्रेडली डिसीज़ थी। सेवन वीमेन सेंटा मारिया नोवेला नाम के एक चर्च में इकट्ठे हो जाती हैं। वो अपनी मीटिंग में बात करती हैं कि यहाँ पर रहना तो बहुत मुश्किल हो रहा है। वो सेवन वीमेन इस सिचुएशन से बचना चाहती थीं। ग्रुप में जो ओल्डेस्ट वीमेन होती है पेम्पीनिया, वो ये सजेशन देती है कि हमें ये शहर ही छोड़ देना चाहिए, फ्लोरेंस छोड़ देना चाहिए, ऐसे वो थोड़ा सेफ हो जाएंगी, इन चीज़ों से बच जाएंगी और जब सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा तब वो वापस आ जाएंगी। फिर वो सोचती हैं कि वो अकेले ट्रैवल नहीं कर पाएंगी तो अपने साथ कुछ कंपेनियन ले जाएं, मेल कंपेनियन। तो उनके साथ थ्री मैन जुड़ जाते हैं जो कि उनको जानते होते हैं, उनके रिश्तेदार होते हैं। तो ऐसे वो सभी मिलकर दस लोग हो जाते हैं। तो वो अपनी जर्नी स्टार्ट कर लेते हैं और रास्ते में वो देखते जाते हैं कि ये सब कुछ कितना ख़तरनाक है, कैसे लोग मर रहे हैं। तो अब वो एक कंट्री साइड पैलेस में पहुंच जाते हैं और डिसाइड करते हैं कि वो जितने दिन भी रहेंगे यहाँ पर रहेंगे। तो वो बात करते हैं कि अगर वो लोग ऐसे ही यहाँ पे रहेंगे तो वो लोग बोर हो जाएंगे और अपने एंटरटेनमेंट का भी ख्याल उनको रखना चाहिए। तो वो कुछ रूल्स बनाते हैं। वो डिसाइड करते हैं कि हर दिन हम एक पर्सन को किंग या फिर क्वीन मानेंगे, मीन्स हर दिन एक पर्सन उन्हें लीड करेगा और वो एक दूसरे को स्टोरी सुनाएंगे और जो लीडर होगा वो स्टोरी का थीम डिसाइड करेगा और उनके खाने पीने का ख्याल रखेगा। तो अब आप लोग ध्यान से समझें कि वो वहाँ पे टू वीक्स रहते हैं, यानी कि फोर्टीन डेज़। उन फोर्टीन डेज़ में से चार दिन उनकी रिलीजियस ऑब्जर्वेंस होती है, जिस दिन वो सिर्फ गॉड को याद करते हैं, प्रे करते हैं। तो इन चार दिनों को छोड़कर बाकी के दस दिन वो एक दूसरे को स्टोरी सुनाते हैं। वो दस लोग होते हैं तो हर बंदा अगर एक दिन एक स्टोरी सुनाएगा तो एक दिन में टोटल टेन स्टोरीज हो गई। और वो दस दिन वहाँ पे रहे हैं। So ten into ten equal to hundred means उन दस दिनों में वो एक दूसरे को हंड्रेड स्टोरीज सुनाते हैं। स्टोरीज़ का अलग अलग थीम होता है, जैसे कि love, lust, marriage, religion, trust etcetera. तो ऐसे Decameron में हंड्रेड स्टोरीज़ हैं। It is a collection of hundred stories. और अगर हम बात करें Decameron के लिटरल मीनिंग की, तो ये दो ग्रीक वर्ड से बना है, डेका जिसका मीन्स होता है टेन एंड एमेरा जिसका मीनिंग होता है डे। तो ये जुड़कर बन जाता है ten day, means an event of ten days. So two weeks वो वहाँ पे रह के वापस फ्लोरेंस आ जाते हैं। तो जैसे कि हमने जाना इसमें हंड्रेड स्टोरीज़ हैं और उन स्टोरीज़ को हम एक वीडियो में तो कवर नहीं कर पाएंगे। आप लोग कमेंट में बताना अगर आपको किसी स्टोरी के बारे में जानना है तो। तो अब हम मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.